Santiniketan, UNESCO विश्व धरोहर मान्यता। कवि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित पश्चिम बंगाल में सांस्कृतिक और शैक्षिक केंद्र Santiniketan को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया है। सऊदी अरब में विश्व धरोहर समिति के 45वें सत्र के दौरान ये घोषणा की गई। 1901 में स्थापित Santiniketan शुरू में भारतीय परंपराओं और धार्मिक और सांस्कृतिक सीमाओं से परे वैश्विक एकता के दृष्टिकोण पर आधारित एक आवासीय विद्यालय था। 1921 में ये विश्व भारती के रूप में जाना जाने वाला एक विश्व विश्वविद्यालय बन गया। Santiniketan की अनूठी वास्तुकला शैली एशिया की प्राचीन, मध्यकालीन और लोक परंपराओं का मिश्रण है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस मान्यता पर गर्व व्यक्त किया, Santiniketan के बुनियादी ढांचे को बढ़ाने के लिए सरकार के प्रयासों पर प्रकाश डाला। Santiniketan को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता मिलने का क्या महत्व है? यूनेस्को विश्व धरोहर का दर्जा Santiniketan के सांस्कृतिक और शैक्षिक महत्व को स्वीकार करता है, इसकी अद्वितीय वास्तुकला विरासत को संरक्षित करता है और रविंद्रनाथ टैगोर की विरासत के बारे में वैश्विक जागरूकता को बढ़ावा देता है। Santiniketan का इतिहास और संस्थापक दर्शन क्या है? Santiniketan की शुरुआत रविंद्रनाथ टैगोर के पिता देवेंद्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित एक आश्रम के रूप में हुई थी, जिसका उद्देश्य जाति या पंथ से परे व्यक्तियों के बीच ध्यान और एकता के लिए एक अभ्यारण्य स्थापित करना था। Santiniketan की स्थापत्य शैली उस समय की प्रचलित शैलियों से किस प्रकार भिन्न है? Santiniketan की स्थापत्य शैली 20वीं सदी की शुरुआत के ब्रिटिश औपनिवेशिक और यूरोपीय आधुनिकतावादी प्रभावों से अलग है। यह एशिया भर की प्राचीन, मध्ययुगीन और लोक परंपराओं से प्रेरणा लेती है और एक अखिल एशियाई आधुनिकता को अपनाती है। Santiniketan को यूनेस्को में नामांकन दिलाने में आभा नारायण लांबा की क्या भूमिका थी? प्रसिद्ध संरक्षण वास्तुकार आभा नारायण लांबा ने Santiniketan के लिए यूनेस्को नामांकन डोजियर तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने सूची में इसके शामिल होने पर अपनी खुशी व्यक्त की। पश्चिम बंगाल सरकार ने Santiniketan को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता दिलाने में किस प्रकार योगदान दिया है? पश्चिम बंगाल सरकार ने पिछले 12 वर्षों में Santiniketan के बुनियादी ढांचे को बढ़ाने में निवेश किया है, जिससे वैश्विक मंच पर इस स्थल को पहचान मिली है। Santiniketan के इतिहास में Santiniketan गृह और रंगीन कांच मंदिर का क्या महत्व है? 19वीं शताब्दी में निर्मित ये स्थापत्य संरचनाएं Santiniketan की स्थापना और सार्वभौमिक भावना के साथ इसके जुड़ाव में ऐतिहासिक महत्व रखती हैं, जो बंगाल और भारत में धार्मिक आदर्शों के पुनरुत्थान का प्रतीक है।